हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने channel Baag Bagicha passion and creation में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ पौधों की और किसी creativity की। आज हम बात करेंगे पौधों में ही एक बढ़िया सी creativity की। आज हम बनाएंगे jade पौधे का बोन्साई। एकदम सुपर क्यूट और सुपर फिनिशिंग नहीं आएगी क्योंकि अभी प्रोसेस में रहेगा। साथ साथ मैं इसका अपडेट देती रहूँगी। वीडियो पर आखिर तक बने रहिएगा, बिना स्किप किए मेरा वीडियो देखिएगा। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। इसके लिए आप बेल आइकन भी प्रेस कर दें, इससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। बात करूं jade plant की, ये मेरा one of the most favourite plant है। मुझे ये बहुत बहुत पसंद है। और कोई भी छोटी सी कटिंग कभी टूट जाए या कभी मैं खुद से ही कोई पौधा तैयार करूं तो मैं उसकी हमेशा हर कटिंग लगा लेती हूँ, लग जाती है बड़े आराम से। तो चलिए आज मैं ये दो पौधे लेकर आई हूँ। ये मैंने कटिंग से प्रोपोगेट किए हैं। इसकी कुछ शेप देते हैं, कुछ इसका बोन्साई बनाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। जब भी आप किसी पौधे का बोन्साई बनाएं तो बस एक माइंड में ध्यान रखें कि आप उसको कौन सी शेप देना चाह रहे हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप उसकी कटिंग करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक छोटे से पेड़ के रूप में इसको बना रही हूँ। नीचे जो इसका पूरा स्टेम है, जो पूरा स्टेम है इसका, वो पूरा क्लीन कर लूँगी और ऊपर की तरफ से इसको घना छोड़ूंगी ताकि ऊपर की तरफ से एक छोटे पौधे के जैसा लगे। प्रॉपर शेप नहीं आएगी क्योंकि धीरे धीरे प्लांट बनेगा और टाइम लगेगा उसमें, ये एक लंबा प्रोसेस होता है। लेकिन अभी मैं फटाफट से इसको कर लेती हूँ। मेरे दोनों पौधे हैं, दोनों ही पौधे मुझे एज ए बोन्साई करने हैं। कुछ लोग बोन्साई बनाने के लिए वायरिंग का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुझे ये दो दोनों पौधे हैं ये बिना वायरिंग के ही प्रिपेयर करने हैं, क्योंकि मेरे जो ये पौधे हैं तो इस तरह की शेप में है ये कि इसको मैं एक पेड़ के लुक दे सकूं। तो मैं यही कर रही हूं, मैं कोई भी वायर यूज़ नहीं कर रही हूं। नेक्स्ट टाइम कभी वायर से बनाऊंगी तो भी आपके साथ शेयर करूंगी। अभी मैं सिर्फ इन पौधों को एक पेड़ के जैसा लुक देने की कोशिश कर रही हूँ और अपडेट मैं इसका आपको आने वाली वीडियोज़ में ज़रूर दूंगी। इससे पहले भी मैंने अपनी एक वीडियो में आपको मोर की टोपियारी बनानी बताई थी, जो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा था बनाना। बहुत ही खूबसूरत वो डेवलप हुई थी और बनी भी बहुत ही खूबसूरत थी। लेकिन मैं यही मेंशन कर दूं कि अभी वो मेरे पास नहीं है क्योंकि मैंने उसको ऊपर रख दिया था दीवार पर और आंधी की वजह से वो पूरा गमला और पूरा जो मोर था वो सब गिर गया था और पूरा ख़राब हो गया था। लेकिन नेक्स्ट टाइम मेरे कई प्लांट प्रोसीजर में है, मैं फिर से मोर की टोपियारी बनाऊंगी, बट इस बार ही अच्छे से रखूँगी, ध्यान से रखूँगी, ऊपर बिल्कुल भी नहीं रखना। तेज़ हवाएं भी कई बारी आपके जो हल्के प्लांटर होते हैं उनको गिरा देते हैं।
तो मैंने यहाँ पर दूसरा प्लांटर ले लिया है और इसको भी मैं उसी तरह कर दूंगी। हालांकि जो पहला वाला प्लांटर था, पहला वाला जो प्लांट था वो ज़्यादा अच्छा सा शेप लेके आया था ऊपर की तरफ से, ये थोड़ी कम अच्छी लेकर आया, इसको थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा बुशी होने में। बट अगर मैं स्टेम की बात करूँ तो अब इसका स्टेम दे सकते हैं, इसका स्टेम बहुत ही खूबसूरत है। और नीचे की तरफ से बात करूँ तो ये देखिए कितनी सारी कटिंग मेरे पास इकट्ठी हो गई है। और आपको पता ही है कि jade मेरा फेवरेट प्लांट है, तो मैं इसकी एक भी कटिंग नहीं फेंकूंगी। मुझे jade के साथ एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट करने में बहुत मज़ा आता है, तो मैं इसकी सारी कटिंग भी प्रोपगेट कर लूँगी। तो अभी स्टार्ट करती हूँ मैं यहाँ पर इस प्लांटर को, थोड़ी सी इसकी गुड़ाई भी कर दूंगी। और स्टेम देखिए, देख सकते हैं आप, पतली सी कटिंग से लगाया हुआ स्टेम भी कितना बड़ा हो जाता है। ये प्लांट मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था, सर्दियों में इसको बिल्कुल भी टच नहीं किया, ना ही इसकी कोई खास केयर की। अगर आप किसी भी प्लांट की बोन्साई बनाना चाहते हैं तो कुछ टाइम के लिए उसको नेगलेक्ट कर दीजिए, उसके मनचाहे रूप में बढ़ने दीजिए। जैसे वो नेचुरली डेवलप होगा उसके बाद डिसाइड करिए कि आप इसको क्या लुक देना चाहते हैं। और यहाँ पर मैंने प्लांट तैयार कर लिए हैं। अब मैं इन कटिंग को भी तैयार कर लूँगी क्योंकि मुझे कटिंग लगाना बहुत ही पसंद है और स्पेशली जब मेरा फेवरेट प्लांट हो तो मैं इसकी कटिंग तैयार कर लूँगी। इस पर भी मेरा एक डिटेल वीडियो है, आप चाहे तो उसको भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि how to propagate jade plant cutting. बड़ी ही ईजिली इसकी कटिंग प्रोपगेट हो जाती है। हार्डी प्लांट होता है, बहुत ज़्यादा केयर भी नहीं करनी पड़ती, lucky plant होता है, तो आप इसे ज़रूर लगाएं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी से एक कटिंग ले सकते हैं। मैंने भी सबसे पहली कटिंग अपने ब्रदर इन लॉ से ही ली थी और एक कटिंग से मुझे भी याद नहीं है कि मैंने कितने सारे पौधे बना लिए। और अब यहाँ पर मैं इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखा देती हूँ। हालांकि टाइम लगेगा, आप कहेंगे ये क्या बोन्साई बनाया है, लेकिन प्लीज़ आप देखते रहिए। इसी तरह से बोन्साई डेवलप होते हैं, एक दो दिन का काम नहीं होता है, सालों लग जाते हैं प्रोसीजर में। स्टेम इसका मोटा होता है, प्लांट बहुत ही घना सुंदर होता है, उसमें टाइम लगता है। ये वाला जो प्लांट है ये बहुत ही खूबसूरत, मुझे लगता है ये बहुत ही खूबसूरत शेप में डेवलप होगा, but just wait and watch, थोड़ा सा टाइम और पेशेंस रखना होगा। दोनों बड़े ही खूबसूरत हैं, बड़े ही अच्छे बने हैं। और वैसे भी जब तक हम अपने Garden में एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे तब तक हम नई चीज़ें नहीं ला सकते हैं, तो कुछ ना कुछ तो करते रहना ही है। तो इसी तरह से मैंने भी ये किया है, लेकिन मैंने जो इसको डेवलप किया था वो सोच कर ही किया था कि मैं बोन्साई बनाऊंगी। और अभी मैंने नॉर्मल सा सॉइल मिक्सचर ले लिया है, नीचे की कटिंग को दो इंच से तीन इंच तक क्लीन कर लिया है, पत्ते हटा दिए हैं। और अब इन कटिंग्स को मैं फटाफट से लगा लूँगी। इसको लगाने के लिए भी पीछे कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। दो दो इंच के नोड एरिया आप मिट्टी में दबा दीजिए और उसके बाद इसको बढ़िया सी वाटरिंग कर दीजिए। और नेक्स्ट वाटरिंग जब करेंगे जब आपके प्लांट को ज़रूरत होगी, यानी मिट्टी सूखेगी। हालांकि गर्मी है तो आप रेगुलर वाटरिंग भी कर सकते हैं, सर्दियों में तो आप बिल्कुल वाटरिंग तभी करें जब आपको मिट्टी सूखी हुई नज़र आए। एक ही गमले में बहुत सारा सा कटिंग लगा लूँगी तो एक गमला बहुत ही बुशी सा तैयार हो जाएगा।
और मैंने कटिंग से दो गमले तैयार किए हैं और पानी भी दे दिया है। और अब मैं कुछ आपको प्लांट दिखाऊंगी जो मैंने कटिंग से ही प्रोपोगेट किया हुआ है। आप देख सकते हैं कितना बुशी और कितना बढ़िया प्लांट है, कोई भी इसकी टोपियारी बना सकते हैं इजीली। वो मैं आपको बाद में सोच के बताऊंगी कि मैं इसके साथ क्या करने वाली हूँ। सिर्फ मैं अभी आपको प्लांट्स दिखा रही हूँ कितने बुशी और कितने बढ़िया प्लांट्स हैं ये, और सिर्फ कटिंग से प्रोपोगेट किए हुए हैं। हालांकि हाँ, इसमें टाइम ज़रूर लगता है अच्छा प्लांट होने में, और कभी-कभी इस प्लांट पर मिलीबग का अटैक भी हो जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान पूर्वक रखेंगे तो आपके गमले बहुत ही खूबसूरत बनेंगे, बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। साथ ही मुझसे पर्सनली कनेक्ट होने के लिए और बहुत अच्छी खूबसूरत Garden की वीडियोस देखने के लिए आप मुझे Instagram पर भी ज़रूर फॉलो कर लें, जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसी तरह से बढ़िया और Garden की इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।